तो हम लोग पढ़ रहेते हैं double and triple integral जिसमें कि हम लोग question solve कर रहेते हैं आज ऐसा question नहीं है जो कि very very important है exam में आया हुआ question है इस question को solve करने के लिए आपको क्या क्या आना चाहिए पहले से वह हम पहले बता देते देन उसके बाद question को solution देखेंगे तो सबसे पहले देखें हम side में रिखें हुए इससे previous question में भी यह चीज यूज हुआ था means cos 0 degree का value क्या होता है पता होना चाहिए cos 90 degree का value क्या होता है पता होना चाहिए क्यूंकि देखें यहाँ पे जो limiting point x का 0 to 90 degree दिया हुआ 5 by 2 90 degree होता है क्या होता है एक बाद और पता होना चाहिए u और v का integration क्या पता है क्या होता है इसलिकर से integration यू भी और x के respect में मान लेते हैं कर रहे है यू भी का integration यू भी का integration होता है वो होता है यहां पर लिख दे रहे है तो इस वज़ा से थोड़ा लंबा होगा यू को as it is लिखेंगे जो भी टर्म दिया होगा देगा यू as it is लिखा जाएगा वी का करना होगा फिर से integration टीक है तो integration भी एक के respect में है यहां पर तो एक्स के respect में जिसके respect में रहेगा उसके respect में करना होगा आपको फिर होता है माइनस पर integration अब यू जो टर्म था उसका क्या करना है पता है differentiation करना है एक्स के respect में फिर multiplication ही है अब जो है वी जो बचा उसका फिर से करना होगा यहां पर आपको integration और जो भी result यहां पर निकल खाएगा उसका फिर से करना होगा integration तो यह होता है हमारा यू और वी का integration चाहिए नहीं है तो यह होता है आप लोगों को पता होना चाहिए तो दो तीन बार क्वेशन में बनाएंगे ना तो समझ में आएगा वैसे semester 1 से लेके 5 तक तो यह बहुत बार आचुका यह बहुत बार आचुका यू और वी का तो जुरू शेर कर दीजेगा और कमें जुरू बथा इह है वीडियो कैसे लगतैंस अप लोगों को मदने लूषिंसको क्यों सब्सेल सोलीशन है हमारा क्या सिंपल लिखते है विबेन इंटिघ्रिल क्या है integral तो integral है this one i से denotion इसको कर सकते है x sin x plus y and dy upon dx और reason भी दिया हुआ है वो reason भी लिख दिजेगा ठीक है this one and y by 2 and y का दिया हुआ this one by by 2 now अब देखिए यहां जो term है dy दिया हुआ उनसा y का अंदर में लेकर रखेंगे टिक है आई एक वर्टू जीरो से लेकर पाइबाइटू जीरो से लेकर पाइबाइटू को फर्क नहीं पड़ेगा ठीक है बट अगर चेंजेश रहता है यहां पर तो फर्क पड़ जाता टिक यहां पर x sin x plus y और यहां पर दिय वाई by dx ठीक है तो यहां पर यहां पर sin x plus y का इंटिकेशन होगा तो sin x plus y का इंटिकेशन क्या होगा 0 से लिए के 5 वाई टो ओ वाई में लगएगी ना यहां पे आप रैकेट कर सकते तो यहां पे भी ब्रैकेट करेंगा तो ज्यादा अच्छा होगा क्योंकि y के जगह पे value यह सब put out करने है और यहां पे dx करना होगा then 0 से लिखे y by 2 यह हमारा x हो गया तो देखें यहां पर क्या करेंगे minus यह हमारा cost x plus 90 degree x plus 5 by 2 और यहां पर क्या होगा देखें यह minus है और formula में माइनस आजाता है तो माइनस माइनस के हो जाएगा यहां plus हो जाएगा यहां पर यहां पर cos x plus अब यह जीरो डिगरी अब यह हो जाएगा cos x plus 90 degree minus cos x plus 90 degree को हमने लिख सकते है साइन सिंपल लिख सकते हैं इसको साइन यह पूरा completely चीज़ को ठीक है तो यह हमारा हो गया साइन और यहां पर क्या हुआ यह जो है वो cos x plus 0 डिगरी मतलब क्या हुआ सब्सक्राइब क्या होगा तो यह हमारा हो गया को सब्सक्राइब अब देखिए यहां होगा एक्स की रिस्पेक्ट में इंटिकेशन तो यू और वी का इंटिकेशन यहां पर लगेगा ठीक है यहां पर एक्स साइन एक टर्म है और यहां पर एक्स कॉस एक्स दूसरा टर्म है इंटिकेश वान ठीक है उपर ही रेस करें और बनाएं देखिए कैसे बनेगा और अग-पर आ पीए-क्स का इंटिकेशन क्या होता है माइनस पोस अच्ट मतलब किया हुऊ है buna कि कि यहां पर मल्की के किशन ही है तो तो यहां पर एप् Plant तो यहां पर दूसरा तर्म का भी करना होगा इंटिकेशन यह दूसरा तर्म का तो यहां पर यहां पर यहां पर दूसरा तर्म हो गया तो है एक स्पलबलंव थे मैन लिमितिंग फॉइंट जो होगी वो क्या होगे इसको यह ऐखुड नजिए मैने क्या हुए यह एक्स मॉल्टिप्लाइब को मैनस एक्स कॉस एक्स एक्स ऑर सकते माइनस को कोई नहीं को भाहर ही सकते न ढृप माइनस के लिए पॉजिटीव में क NARRATOR होसी एक्स का सौण होता है साइने सौ लचानते तो रहे सो इंटीकेशन कर रहे ना तो संग्छो करने साइने पर शेने के whit है minus Cos X ठीक है तो यहां पर minus Cos X हो गया है दो से लिए के अधि टू है कर दो डाउट Please कमेंट okay then minus x cos x plus यहाँ पे मारा हुग है sin x plus x sin x and यहाँ minus minus किया हुग है plus cos x 0 से लिखे 5 by 2 simple put out कीजे value result आपके सामने ठीक है 1 2 result आता है कभी कभी इतना solve करने के बाद 0 की answer आता है तो देखें यहां पर क्या करेंगा पाई बाई टू और कॉस पाई बाई टू फिर क्या होगा यह माइनस है तो फॉर्मूला में क्या होता पॉजिटीव आता है पॉजिटीव आ जाएगा यहां 0 मल्टिप्लाइगर कर देते हैं इसके साथ कॉस जीरो डिगरी के साथ तो क्या होगा तो भी क्या होगा जीरो ही हो जाएगा यह तो यह एक टम होगया दूसरा टम के लिए आएं आएंगे तो साइन डिगरी माइनस यहां पर साइन जीरो डिगरी यह हो से हैं तो जीरो गो सकते हैं समझे की डिगरी यहां लिखा वह नहीं रहते हैं तो यह तो यह दूसरा टम होगया यहां पर इसको तक कि एक साथ लिख सके हम फिर इसका टम लेते हैं तो एकस के जगह पर 90 यहां पर साइन पाइब लगेगा तो यह 0 होगा यहां पर साइन जीरो प्रियां पर देखें कॉस पाइब टू माइनस कॉस चीरो देखें कि जीरो को डूल से अठाएब प्रिया जीरो मुल्टिप्लाइब किसी के साथ भी मल्टिप्लाइब से जीरो धीरो प्रिया तो जाता है तो ये 5 x 2 multiply with क्या 1 फिर-0 किस साथения बो 팁 हाल भाल derechos क्या है 따yu हमार वान है सो क्या देख रहें और ऑर यह फोजिटीव और यह निगेटिव यह तो कैसी लगी क्लास जरूर बताएंगा किस तरीके से हम दो सॉल्व किया हर एक पॉइंट को मैं कभर कियों एक भी पॉइंट को मैं स्कीप नहीं की और जो भी स्कीप की बता दी कि कैसे हुआ है तो अगर थोड़ी सी भी अगर यह वीडियो हेलफुल है आप लोगे लिए तो चैनल को जो सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो को लाइक कीजेए शेयर करते हैं थैंक्यू टाटा बाइबाइ